नमस्कार मैं हूनेहा शर्मा स्वागत है आपका कुनली टीवी के मंथली राशी फल में जिसमें हम बताएंगे कैसा रहेगा सब्टमबर का महीना बारा राशियों के लिए इन सब की जानकारी देने के लिए हमारे साथ जुड़े हुए हैं आचारे इंद्र देव जी स्वाग चंद्रमा का मन से बहुत गहरा संबंद होता है बहुत संस्टिव राशी माने जाती है करक राशी तो करक राशी का ये जो चार्ट है स्थम्बर मेहने में लगभग कैसे रहेगा यह आपके सामने है यहां पर केबल दो ग्रह ट्रांजिट करेंगे एक सूरिया 17 सप्तंबर को बदल करके सिंग राशी से कन्या राशी पर आ जाएंगे और शुक्र फिर जाकरके 24 तरीक को 24 सितंबर को भी बुभी राशी पर बरतन कर देंगे इसके अलाबा बुध बक्री होंगे 10 सितंबर को चंद्रमा को छोड़के हर सबद दो दिन में चं और यह को इस सितंबर महिने में थोड़ी सी पराकर में बृध्दी हो सकती है नए प्लान बन सकते हैं किसी का सपोर्ट किसी का सयोग मुल सकता है किसी महिला साधी का, अगर आप महिला है तो पूरुषादी का और पूरुषा तो महिला साथी का सहयोग मिलता न जरा रहा है, सपोर्ट मिलता न जरा है, उसकी गाइडेंस से आपके कुछ बिगड़े वे काम बनते न जराने एक तो ये बड़ी बात है, दूसरे यहाँ पर ये लगभख समय ठीक है, अच्छा है, आप अच्छा ग्रोथ कर सकते हैं, करकराशिक जातक आचारी जी बात करते हैं कि जो लोग करकराशिक जातक हैं, वो कुछ लोग बिजनस में होंगे, कुछ लोग जॉब में होंगे तो उनके लिए ये महीना कैसा रहेगा? सप्तम्ब से ben परशान होगा कूझे आपको बदल सकता यह यह जोबदे प्रेसं सब्सक्राइख यह जो लोग अपना प्लिटे आप जिनका लो हाऊ केमिकल, तेल, वाइल, पेट्रोल या ऐसी चीजों का शनी से जुड़ा हुआ काम है, उनका इस सप्तम्बर महिने में काम थोड़ा सा बढ़ सकता है, और कोई नए भी आप चीजों के सुरुआत कर सकते हैं, नए प्लैन कर सकते हैं, काम में थोड़ी सी चंजिंग भी हो सकती ह है, जो लोग नए बिजनिस के सुरुआत करते हैं, तो उनके लिए भी समय लगभख ठीक रहेगा, तो ब्यापार के लिए समय करकराशी वालों का लगभख अच्छा जाने वाला है, जी, अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं करकराशी के जातकों की फैमली लव और रि पतनी के साथ कोई समस्याइं चली आ रहे हैं, तो वो थोड़ी से बढ़ती नजर आ रहे हैं, यहां पर समस्याइं सौट आउट नजर नहीं आ रहे हैं, लेकिन नॉर्मल जो लोग हैं, तो उनमें थोड़ा सा कहा सुनी हो सकती है, पतनी के साथ थोड़ा सा मन बुटा हो र परिवार के साथ समय लगभग नेहा जी बैलेंस रहेगा ठीक ठाक रहेगा यहां पर माता को समस्या नजर आती है इसके साथ इसके अलावा परिवार के लिए समय आपका ठीक जाने वारा से तंबर का महिना अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं जो लोग स्टूडेंट हैं या फिर जो लोग रिसर्च में हैं उनके लिए समय कैसा रहेगा करकर आज़ी के जो स्टूडेंट्स हैं इनको अपना जो दिहान है वो बहुत एकत्तृत रखना होगा मैंने पहले कहा कि संस्टिव रासी है जलत अप्तो की रासी है तो यहां दिहान बहुत रखाई के लिए बहुत अच्छा समय है बहुत बढ़ियां जाने वाला है यहां किसी कॉंपटिशन भीसा लेना चाहते हैं जो साइंस जुड़े हो किसी पढ़ाई को कर रहे हैं उनके लिए बहतर समय रहेगा इस सितंबर का महिना बात करते हैं इनकी हैल्थ की और ट्रेवल की हैल्थ के लिहाज से इनके लिए समय कैसा रहेगा और ट्रेवल के लिहाज से चलाना चाहिए और सेहत के गरमावाद करों तो करकरासी बाले जातकों के लिए सेहत के लिए समय ठीक नहीं है सेहत में आपकी दिक्कते रह सकती है चोट लग सकती है स्वास्ते में किसी ने किसी तरह की समस्याएं रह सकती है और दूसरा सावधानिया आपने रखना है बाहन चलाने का देखे शनी महराज सेवन था उसमें आपके राशी से गोजर करेंगे सीधी द्रिष्टिन के लगन पर रहेगी यहां पर शनी महराज की द्रिष्टि करकराशी पर पड़े तो इतना अच्छे संकेत नहीं होते तो यहां पर आप सेंस्टिव राशी आपने बोलाए कि यह है तो क्या उपाई यह कर सकते हैं दाकि इनका मन जो है स्थिर रहे या फिर मैंटली यह अच्छा पील करें इन्हें बहगवान शिव की आराधना करने चाहिए बहगवान शिव के या फिर चंदरमा की किसी मंतर के चंदरमा का मंतर गजाब यह भगवान शिव के किसी मंतर गजाब करें इन्हें रात को दूद्ध ही ग्रहन करने से बचना चाहिए एक तुई उपाय करना चाहिए और तीसरा उपाय करक राशी के जुआता कि इन्हें काम करना चाहिए सोम बार बाले दिन कच्ची लस्सी में गंगा जलब गएरे मिला करके भगवान शिव को जाकर के एपन करना चाहिए अच्छी रिजटाएंगे जी तो यह था करक राशी का हाल नेक्स्ट एपिसोड में हम बात करेंगे अगली राशी सिंग की जुड़े रहे हुमारे साथ धन्यवाद जय माता जी